पैर सामने से घुमता है और ऐसे दूसरी तरह से इतले स्फुर्तियों हम एक अभ्यास को पात दस बार कर सकते बिना अलूदे कि यह चक्रदंड भीरे भीरे सामर से बढ़ेगा और चक्रदंड के बाद बहुत है ऐसे नीचे फिर उपर उठें वापस आ गए और मार दिया के पढ़ते और ऐसे वापस आते और अब सेव दंड में तो बहुत अधिक संतुलन के अपेक्षा है कि दुना हाथों पर पुरे शरीर के भार को उठा लेते हैं और ऐसे संतुलन बनाते हैं कि ऐसे संतुलन बनाते हैं यह और सर्पदंड तो सभी करेंगे सभी पैर पीठे कर लेंगे इसको तो रोगी निरोगी योगी सब कर सकेंगे एक दो तीन चार पांच शे साथ आट नो दस बार दस बार से सुरू करें मैं गुर्कुल में बांच मिनट में पांसो बार किया करता था यह मेरा पिछले 40-45 सानों का अभ्यास है ऐसे अपने शरीर को बल्वान बनाने का अभ्यास होना चाहिए अब मिश्य दंड करते हैं एक दो एक दो तीन एक दो तीन अब इसको थोड़ा पांस केंगे इस प्रकार से हमारा शलीर सधा हुआ मेरे साथ सभी मिल करके बोलेंगे अथा योगान उशासना योगश चित्त वृत्ति निरोधा तदाद रष्टू हूँ स्वरूपय अवस्थानम वृत्ति सारूपयम इतरत्र योगा करमसु कउश लव समत्तम योग उच्यते दोनों घरों को तल्वों से मिला लिया फिर दोनों हाथों को कंधों पर रख लिया और यों गोल गोल गुमा लिया ऐसे हैं पेरों को हिलाया पाद संचालन ऐसे कोहनियों से बड़ा सुन्य बनाया ये सकंध संचालन पाद संचालन सकंध संचालन ऐसे इसे एक एक अंग प्रत्यंग हमारा खुल जाता है अब अपने पूरे शरीर को हमें अनुशासन में ढालना है इंद्रियों को मन को प्राण विचार भाव संवेदना और जिसका शरीर इंद्रिया मन विचार प्राण भाव संवेदना सद जाते हैं यही तो जीवन है अब दोनों पैरों को सामने खोल लेंगे और सामने खोल करके दोनों पैरों को दाइने हाथ से बाए पैर को छुएंगे बाया हाथ पीछे उपर और फिर दूसरी और से इस तरह से लगातार साथ अप्रे के साथ करेंगी योगा फ़र ओवीची की आधी से जादा दुनिया की आबादी महात्यकोन योग का अभ्यास और इतना सहज की सारा संसार कर सकता है और दुनिया की आधी आबादी को हम इनी अभ्यासों से मोटा पिसे मुक्त कर रहे हैं और हमने करोडों किलों वजनिस देश का पिसले तीन दश्कों में घटाया रिलाक्स और अब दोनों पैरों को मोड लेगे रिलाक्स होने के लिए भी हमारे पास आसन है मरकट आसन मैं 45 सालों से योग कर रहा हूं तीस सालों से सारवजनिक जीवन में योग करवा रहा हूं दोनों पैर पास में घुटने पंजे पास में दाहिनी तरफ पैर भाई तरफ गर्दर और इन तीन दश्कों में हमने 100-200 करोड किलों वजन कम किया है कुछ लोग कम करने के बाद दुवारा बढ़ा लेते हैं यह अलग भात है सुबह सुबह कपाल भाती करते हैं हमारे साथ बाद में परांठा भाती चालू कर दे तो भाती भाती के वेंजन खाते हैं फिर बढ़ा लेते हैं दूसरी और से एक तरफ गुटने दूसरी तरफ गर्दन ऐसे, ये मरकट आसन, अब मेरुदर्ण के लिए अभ्यास बता रहे हैं, हमने एक दिल में एक एक दो दो किलो वजन घटाया है, मेदो हरवटी, तिरिफला गुगल, वेट गो, अश्वगंधा, सुबह उठकर के गरम पाने में हल्दी, अदराक, नीबू गरम पानी म मिलाकर के शहद के साथ पिलाया, गोधन अर्ग उसको भी थोड़े गुनगुने पाने में पिला देते हैं, मरकट आसन का दूसरा भ्यास गुटने पंजों में फासला, और उससे हमने लोगों का वेट कम किया है, हमने अन्न बंद कर दिया, शाक, सबजियां, फल और वाटर मुलियम ठेरापी कराते हैं, ड्राइ मसाज कराते हैं, बस्ती देते हैं, और सुबह साम योगा भ्यास कराते हैं, पैर, सीध ही, मरकट आसन का तीसरा भ्यास, सभी एक साथ दहीने पैर उपर उठाएंगे, और दहीने पैर को बाई तरफ लेकर के आएंगे, अब ये मरकट आसन सब को करना चाहिए रीट की हड़ी का स्वस्थ रहना सब के लिए जरूरी है क्योंकि यदि हमारा structural balance नहीं होगा तो हम कैसी स्वस्थ रह पाएंगे थोड़ी दे ठेरे एक आसन में एक एक दिन में हमने एक एक दो दो किलो तक वजन घटाया है लोगों का जिन में दुरुड़ इच्छा शक्ति है पूरा योगा भ्यास करते हों दूसरे पैर को ठाले ते là ही बाया पैर उठाया और उसको दाहिने पैर के और लेकर आपके और लेकर किया बाएंपैर को दाहिने आपके पास और बाईंग तरफ गरदर ऐसे और थोड़ी देर इस स्थिति में ठैरते हैं वेट की तरह हमने सर्वाई को स्मॉलाइटिस पेंश्रिप्डिस की नहीं शाटिका लुमस पॉलाइटिस एंक्लोजिंग पॉलाइटिस जैसे जिनको असाथ दिरों कहा जाता उसको भी ठीक है हमने यह मरकटासन के बाद बिल्कुल सरल सहज अभ्यास यह मेरुदंड का पैकेज हम दे रहे हैं मेरुदंड में भी बहुत समझ जाए हैं हैं लोगों को घुटनों से स्पर्स करेंगे छाते को घुटनों को मोड के रखा छाती से लगाया सिर ने उठाया अर्धपवन मुक्तासन बहुत अधूत है यह मिरुदंड के लिए हैं फिर दस बीस सेकंड से सुरू करके धिरे धिरे आदा एक मिनट तक रोकते हैं फिर दहने पैर को पर उठाएंगे एक पाद उत्तानासन फिर नीचे लिए धिरे धिरे जिनको घुटनों में दर्द है विधीरे धिरे कर ले गुटना सीधा रखना कोशिश करना पंजिवी सीधे रखना ऐसे कमर में अधिक दर्द है तो दोनों परों को एक साथ न उठाएं एक एक पैर को उपर उठाया नी बीस पचीस पचास सो सो बार तक करा देते हैं इससे फ्लैक्सिबिलीटी भी इंप्रूव होती है तो यह कि एक अपाद उत्दानासन कि दोनों पेरों को मोड के रखा से तो बंधासन बीज से उठा दिया कमर को यह बड़ों सहज अभ्यास है सहज स्वसन के साथ किया जिनको उधर के रोग हैं इससे स्वाथ चोड़ दिया पेट को अंधर कीच लिया को उधर रोगों में विशेश लाब होगा और कपाल भाती कि साथ किया तो सभी रोगों में अब उल्टे लेड़ जाएंगे समय उल्टे लेड़ जाते हैं मंच की तरफ सीर पीछे की तरफ पैर और दोनों हाथ ठोड़ी के नीचे सर्वाइकस प्लाइटिस पें सिल्व लिश्क शाटिक अलोमस प्लाइटिस यह वो समस्या हैं जिनसे पूरी दुनिया लगबग जूच रही है एक एक पैर को पीसे से मोड़ा और सीधा किया